नमस्ते दोस्तों, Secret of Ultimate Living में मैं मिताली आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। पिछले कड़ी में हमने देखा था कि माफ़ करना कितना ज़रूरी है। अगर हम अपने आप को प्यार करते, अपने आप को स्वीकार करते, तो हमारे लिए माफ़ी देना भी आसान है। बहुत सारी गहरी बातें हमको डॉक्टर सचिन ने बताई। आज के सत्र में हम इसी पर आगे चर्चा जारी रखेंगे। हर बार की तरह डॉक्टर सचिन मेरे साथ हैं, मैं उनका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। नमस्ते, ओम शांति।
ओम शांति।
forgiveness ये बहुत बड़ा सब्जेक्ट है, बहुत सूक्ष्म है, आपने बहुत गहरी बातें हमको बताई, लेकिन और भी कोई कई सवाल मन में हैं कि जैसे अगर हम आ, किसी को माफ़ नहीं करते हैं तो as a doctor, as a medical background हमारे फिज़िकल बॉडी पर क्या असर हो सकता है, ये आप थोड़ा हमें समझाएंगे?
फॉरगिव नहीं करना या क्षमा नहीं करना माना उस बात को आपने पकड़ के रखा है। मेरा तो ऐसा मानना है और अभी साइंस भी हमको कह रहा है कि सभी बीमारियों का जड़ ये unforgiveness में है। हमारे शरीर के अंदर खून है जो हमेशा घूमता रहता है, अगर वो रुक गया तो समझो हम रुक गए।
जी।
खून रुकना नहीं चाहिए, रुकने के बाद उसकी गांठ बन जाती है और वो गांठ या जिसको अंग्रेजी में हम क्लॉट कहते हैं, वो क्लॉट अगर हार्ट में रुक जाता है तो heart attack आता है, ब्रेन में रुक जाता है तो पैरालिसिस होता है, पैरों में रुक जाता है तो पेरिफेरल वैस्कुलर डिसीज होते हैं।
जी। क्लॉट सिस्ट, हम्म हम्म
और ये सब बीमारियां खून के रुकने के वजह से या खून में गांठ हो जाने की वजह से। आज हमको ये बात पता चली है कि जो लोग अपने मन के अंदर, आत्मा के अंदर ऐसी गांठ बांध के रखते हैं, उनके शरीर के अंदर भी खून की गांठ हो जाती है।
हम्म Okay.
It is the thought clot which leads to blood clot.
हम्म
तो इसको इतना साधारण मत समझिएगा। तो क्षमा नहीं करना, इसके अलग अलग पहलू हो सकते हैं। जिसको बार बार विचार आता है, जिसको हम अंग्रेजी में रिसेंटमेंट कहते हैं, रिसेंटमेंट माना बार बार उसको फील करते रहना, मेरे साथ ऐसा हुआ, मेरे साथ ऐसा हुआ, मुझे ऐसा कहा, मुझे ऐसा कहा, और उसको पकड़ के रखना।
हम्म हम्म हम्म
तो दोनों बातें हो रही है, आपका अंदर ही अंदर शरीर खाते जा रहा है।
जी। हम्म
तो it can lead to cancer, resentment can lead to cancer. अंदर गांठ बांध लेना तो खून की गांठ हो सकती है।
जी।
और इनमें जो लक्षण शुरुआत में दिखाई देते हैं, जो लोग माफ़ नहीं कर पाते हैं, तो माफ़ नहीं कर पाना एक anger का, ये जो रिसेंटमेंट मैंने कहा या पकड़ के रखना, ये anger माना क्रोध का सूक्ष्म रूप है।
हम्म
और ये क्रोध फिर बीमारियों को जन्म देता है।
जी। हम्म
इसमें क्या हो सकता है कि सबसे पहला जो बहुत ऐसे बार बार अंदर चलता रहता है। और उसमें हमने क्या देखा कि इन लोगों का सबसे पहला अफेक्ट होता है वो नींद अफेक्ट होती है, क्योंकि दिन भर वो वही सोच रहे हैं और रात को आपने ब्रेन को अननेसेसरीली यूज़ किया, उसकी एनर्जी वेस्ट गई, तो you can not relax.
हाँ, नहीं। हम्म।
भले आपने दिन भर अपने आप को बिजी भी रखा, लेकिन at the back of mind, आपके मन के पिछले भाग में ये चल रही है चीज़ें, तो जैसे ही आप खाली हो जाएंगे वो पहले चीज़ वो याद आएंगे।
हम्म। हम्म।
हमारे पास मेडिटेशन करने भी लोग आते हैं, वो कहते हैं दिन भर हम ठीक रहते, लेकिन जैसे ध्यान करने बैठते हैं वो सब बातें याद आने लगती है, खुलने लगती है।
जैसे वो फाइल सारी खुलने लगती है साइलेंस में, तो
इसका मतलब वो फाइल कहीं गई नहीं, बैक ऑफ mind में है।
हम्म।
और जब वो खुलती है रात पे बिस्तर पे जाने के बाद आपकी नींद अफेक्ट होगी। अगर नींद आई भी तो गहरी नींद नहीं आएगी आपको, बीच बीच में खुलती रहेगी और आप संतुष्ट नहीं होंगे, फ्रेश नहीं होंगे।
जी।
तो इसका डायरेक्ट इफेक्ट हमारे ब्रेन के ऊपर भी आता है, नींद डिस्टर्ब रहती है। ऐसे लोगों को हमने देखा है जो हम कहते हैं ना ये तो मेरे दिमाग में जाता है किसी को देखने के बाद।
हम्म।
मैंने एक बहुत अच्छा वाक्य पढ़ा कि जो लोग आपसे प्यार करते हैं वो आपके दिल में रहते हैं या आप उनके दिल में रहते हो, और जो लोग आपको एक्सेप्ट नहीं करते आप उनके दिमाग में रहते हो।
हम्म। हम्म।
तो जो लोग दिमाग में जाते हैं ऐसे कहते हैं, तो उन लोग का सिर दर्द होगा क्योंकि दिमाग में जगह ही नहीं है।
जी।
और आपने इन लोगों को अपने दिमाग में रखा है तो आपका सिर भारी होगा।
हम्म।
फिर ये जो अलग प्रकार के सिर दर्द है, मैं ना बोलने में भी ऐसे ही आता है कि लोग ये ना इससे ये तो मेरे लिए सिर दर्द बन चुका है, है ना।
हम्म। जी। हम्म।
तो ये सिर दर्द पैदा करेगा ये व्यक्ति, या वो घटना आपके लिए सिरदर्द पैदा करेगी।
हम्म।
तो जो पुराने सिरदर्द है उसका कहीं ना कहीं जड़ anger में होता है।
जी।
बहुत सूक्ष्म ये बातें हैं कि कैसे anger, रिसेंटमेंट, जेलसी आपके शरीर के अंदर बीमारियां पैदा करती हैं।
हम्म।
इसके ऊपर बहुत सारा अभी लोग संशोधन कर रहे हैं, स्टडीज़ भी आ रही है। मुझे याद आ रहा है लुई है करके एक ऑथर है, मेटाफिजिकल हीलर है, उन्होंने बीमारियों के चार ही कारण बताए, criticism, anger, guilt and resentment.
हम्म।
ये सब निगेटिव एनर्जी है।
हम्म।
इसमें क्रिटिसिज्म, anger एंड रिसेंटमेंट ये तीनों क्रोध है, माना चार में से तीन कारण उसने क्रोध बताए, सिर्फ उसके शेड्स अलग है।
जी। हम्म, क्रोध के बताएं। क्या?
तो जब हम क्षमा नहीं कर पा रहे हैं इसका मतलब हमारे अंदर वो गुस्सा है और हम बदला चाहते हैं, और ये जो बदले की भावना है आपको heart attack दे सकती है, blood pressure बढ़ा सकती है, आपको ब्रेन की बीमारी हो सकती है, बहुत कुछ हो सकता है।
जी। जी, मतलब फिजिकल सिम्टम्स बहुत सारे हैं।
हाँ, पकड़ के रखते हैं ना, आपने पकड़ के रखा है।
हम्म।
जितना आप यहाँ पे पकड़ के रखेंगे आपके अंदर कहीं ना कहीं वो पकड़ जाएगी एनर्जी और आपकी खुशी चली जाएगी।
हम्म।
सबसे बड़ा आपका नुकसान ये होगा कि आपकी खुशी नहीं रहेगी, और खुशी नहीं तो जीवन नहीं।
जी। कई बार ये देखा, एक्चुअली मैं लास्ट वीक ही एक ओल्ड एज होम को मैंने विज़िट किया था, तो वहाँ पर बहुत सारे लोगों की कंप्लेन है क्योंकि वो लाइफ के ऐसे मोड़ पर खड़े हैं जहाँ से उनका पूरा पास्ट, कई बार उनके life partner उन्होंने खो दिए हैं, Health साथ नहीं दे रही है, एनर्जी उतना नहीं है वर्क करने की, तो उनको टाइम बहुत है, अभी रिटायरमेंट रिटायर है, तो उनको अपना पास्ट बहुत याद आता है, तो उन लोगों का मन नहीं लगता, पॉजिटिव सोचना चाहते हैं पर सोच नहीं सकते। तो ऐसे समय में हम क्या करें, कैसे करें?
आपने बहुत अच्छी बात कही कि टाइम बहुत है।
हम्म,
मैं इसके ऊपर सोच रहा था कि मनुष्य का जीवन कैसे तीन फेज़ में जाता है और हमको पहले से ही इसके बारे में आगाज़ किया जाए, बता दिया जाए तो हम उसको मैनेज कर सकते हैं। हमारा ज़्यादा एनर्जी हमारी ना प्रिवेंशन में लगनी चाहिए, ऐसे मुझे व्यक्तिगत रूप से लगता है। बचपन में हमारे पास टाइम बहुत होता है, एनर्जी भी बहुत होती है, धन नहीं रहता है, इसलिए हम धन के लिए अपने पेरेंट्स के ऊपर डिपेंडेंट रहते हैं।
हम्म, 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 हम्म,
जैसे हम बड़ा होते हैं, हम कमाने लगते हैं तो धन भी आता है, एनर्जी भी रहती है, लेकिन टाइम नहीं रहता है परिवार के लिए, क्योंकि धन कमा रहे हैं, एनर्जी भी है।
हम्म, जी,
पर जब बूढ़े हो जाते हैं, जो आपने कहा, तो बूढ़ों के पास क्या टाइम ही टाइम है, धन भी है लेकिन एनर्जी नहीं रहती है।
जी, हम्म,
और बुढ़ापा माना क्या है कि आप फैग एंड पे है, अपना अंतिम पड़ाव पे है, और बहुत सारी घटनाएँ आपने देखे हैं आपके जीवन में। 50-60 साल जितने भी लोग आए सब आपके आंखों के सामने हैं, और सभी लोग आपको सुख नहीं दे सकते हैं, तो उसमें से कुछ लोगों से आपको दुख मिला है।
हम्म,
अभी जितना ज़्यादा लोगों से आपको दुख मिला है वो सब पेंडिंग फाइल्स मेरे अंदर पड़ी हुई है।
हम्म,
और ओल्ड एज में क्या होता है, शक्ति की कमी रहती है, इच्छाएं रहती है बड़ी हुई, अपेक्षाएं रहती है और बीमारियां होती है, तो एक फ्रस्ट्रेशन रहता है। और ओल्ड एज होम जो आपने कहा कि इनके फैमिली मेम्बर्स ने उनको रखा रहता, तो एक गुस्सा भी रहता है।
जी, जी,
तो ये सब इमोशंस पैक्ड होते हैं उस एज में, तो उस इमोशन के साथ वो ज़िंदगी निकाल रहे होते हैं।
हम्म,
हालांकि उनके पास ज़िंदगी का अनुभव होता है, लेकिन सभी लोगों को जीवन जीने की कला नहीं आती इस एज में।
हम्म,
क्योंकि मैंने ऐसे भी लोग देखे हैं, मैं अभी थाना में एक लेक्चर लिया मुंबई में, तो वहाँ पे मैंने देखा 86 ईयर ओल्ड व्यक्ति आज भी वो टू व्हीलर चलाता है और अंधेरे में आता है, बोलता है मेरे को चश्मा है पर चश्मा लगा के मैं चलाता हूँ।
हम्म, जी। ऐसे एग्जाम्पल है हमारे सामने।
हाँ, ऐसे मैंने देखा कि जो लोग दिन भर में एक्टिव रहते हैं ना, किसी ना किसी उनको कोई ना कोई हॉबी है कि अभी ये लोग इस क्लब के साथ जुड़े हुए हैं जिनका मैंने बात किया, तो दिन भर उसका वो क्लब का काम चालू रहता है, वो गाइड करता है कैसे, सुबह आते हैं गाना गाते हैं लोग, वो लाफ्टर क्लब से जुड़े हुए हैं, एक्सरसाइज करते हैं, कोई ना कोई एक्टिविटीज़ करते हैं, बर्थडे सेलिब्रेट करते हैं, कोई ऐसा स्कीम निकालते हैं, पब्लिक सेवा करते हैं।
हम्म, जी, जी, हम्म, हम्म,
तो मैंने देखा कि ये व्यक्ति की दिनचर्या इतनी बिजी है, उसके वजह से मैंने देखा फिजिकली और मेंटली वो बिजी है, तो इसके लिए निगेटिविटी के लिए टाइम ही नहीं है।
जी।
प्रॉब्लम तब आता है जब व्यक्ति खाली बैठा है।
हाँ, फिर वो टीवी या news paper, क्योंकि ओल्ड एज होम में पूरा दिन वो लोग टीवी देखते हैं, उनके पास कोई एक्टिविटी नहीं है। मेरी एक फ्रेंड है, she is also psychologist, तो हम दोनों ने विजिट किया था, तो उन्होंने यही कहा कि कैसे भी करके हम इनको पॉजिटिव बातों में एंगेज रखना, it's a big challenge for us, क्योंकि वो पूरा टाइम नेगेटिव देखते हैं।
बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि by the time you become sixty plus आपके पास पॉजिटिव और निगेटिव में जब आप वृद्धाश्रम में आए हैं तो चांसेस ज़्यादा ये रहते हैं कि निगेटिव फाइल ज़्यादा है।
जी।
और ये न्यूज़पेपर और टीवी का जो आपने देखा तो मोस्ट ऑफ द टाइम यहाँ से भी जो ट्रिगर आते हैं वो निगेटिव ही आते हैं।
हम्म। हम्म।
आप न्यूज़पेपर का फर्स्ट पेज पढ़ो, इतने murdar हुए, इतने बलात्कार हुए, ये यहाँ पे ये स्कैंडल हुआ, स्कैम हुआ, डर पैदा होता है।
हम्म।
ये न्यूज़ जब मेरे अंदर जाती है तो मेरे अंदर से भी वो क्या करती है, निगेटिव न्यूज़ को ही बाहर निकालते हैं।
जी।
गीगो प्रिंसिपल जो कंप्यूटर में हम इस्तेमाल करते हैं, गार्बेज इन गार्बेज आउट।
हम्म। हम्म।
आप अंदर कचरा डालेंगे तो अंदर से कचरा ही निकलेगा।
गीगो प्रिंसिपल।
तो अल्टीमेटली क्या हो रहा है कि व्यक्ति का निगेटिव फाइल ही ज़्यादा खुल रहा है।
हम्म।
तो इट इज़ वेरी टफ. और इसका सॉल्यूशन हमने जो देखा है कि जब तक, पहले भी हमने देखा ना, जब तक ये पॉजिटिव एक्टिविटी में अपने आप को बिजी नहीं करते, पॉजिटिव एक्टिविटी कोई बड़ी बात नहीं, आप गार्डनिंग कर सकते हैं, जो आपको पसंद है, म्यूज़िक है, उसमें आप अपने आप को इन्वॉल्व कर सकते हैं, या आप बच्चों को गाइड कर सकते हैं, आपके पास ज़िंदगी का अनुभव है, है ना।
यस। हम्म।
कुछ तो हॉबी आपको अपने अंदर डालनी पड़ेगी जिससे आप एंजॉय कर रहे हैं।
कुछ भी हो सकता।
तो इसमें क्या होता है कि जो unforgiveness का जो फाइल आपके अंदर पड़ा है वो फाइल कम खुलेगी और वो फ्रस्ट्रेशन कम खुलेगा।
हम्म।
जैसे आपकी पॉजिटिव एनर्जी बढ़ने लगती है ये कम हो जाती है।
जी।
साथ में हम ज़रूर कहेंगे कि हमारे पास Brahma Kumaris में सबसे अच्छी सेवा करने वाले सीनियर सिटीजन्स हैं, क्योंकि एक वो सुबह ध्यान करते हैं, इन, इस उम्र में नींद भी कम हो जाती है, तो चार पाँच घंटा में नींद पूरी हो जाती है।
हम्म। हम्म।
कई लोगों को नींद नहीं आती तो रात भर परमात्मा को याद करते, सुबह जल्दी उठते हैं, वॉकिंग करते हैं, फिर हमारे इधर क्लास में आते हैं तो परमात्मा के महावाक्य सुनते हैं, फिर जो ऑफिस की सेवा होती है या कोर्स कराना होता है वो भी ये करते हैं, किसी प्रोग्राम को ऑर्गेनाइज करना और उसमें स्पीच देना ये भी काम ये करते हैं।
जी।
अभी मैं एक, अ, हमारे रिटायर्ड मैनेजर से बात किया, मुझे इतना अच्छा अनुभव लगा, उनको हार्ट की तीनों आर्टरी ब्लॉक है 99%, और उनका हार्ट का पंपिंग कैपेसिटी था, अ, अराउंड 19%, मिनिमम 60% होता है वो 19%, बाईपास करने को भी तैयार नहीं, हालांकि बस पैसे की कोई कमी नहीं है।
हम्म। हम्म।
कोई भी हॉस्पिटल बाईपास करने को तैयार नहीं, क्योंकि रिस्क है, operation करते समय ऑन द टेबल जा सकते हैं।
जी। हम्म।
आखिर में वो Brahmakumaris के पास आए और डॉक्टर्स ने मना कर दिया था कि इसका बचना मुश्किल है, और ये हो गई पंद्रह साल पहले की बात।
हम्म। ओहो।
आज वो पंद्रह साल से पूरे भारत में नहीं, देश विदेश में जाके भाषण करते हैं। तो वो कहते हैं कि मुझे बहुत खुशी होती है, मैं सुबह उठता हूँ, पैदल करता हूँ, सबको लेक्चर्स देता हूँ, मेरे को लगता ही नहीं मेरे को heart attack आया और मेरे को बीमारी है। At the age of sixty eight operation नहीं हुआ, सबसे बड़ी बात उनकी।
और operation नहीं हुआ उनका?
माना ये विश्वास नहीं होता है कि ये कैसे होता है। एज अ medical science हमको पता है कि ये बहुत कठिन है। इनका नाम अग्निहोत्री है, ये चंडीगढ़ से है।
जी। जी।
तो अभी उनसे बात किया तो I was shocked कि ये कैसे हो सकता है। पर मैं भी सोचने लगा कि how it is possible, पर प्रूफ मेरे सामने था उसका।
जी। जी।
और ऐसे एक दो नहीं अनेक लोग हैं।
जी।
अड़सठ की उम्र में इस व्यक्ति में मैंने इतनी ऊर्जा देखी जो मेरे में मैंने नहीं दिखी।
जी।
पर ये एनर्जी आई कैसे? क्योंकि उनको विश्वास हुआ कि परमात्मा की शक्ति मेरे को यूज़ कर रही है। तो परमात्मा की शक्ति मैं उनके चेहरे पर, उनके चलन में महसूस कर रहा था।
जी।
और उनके अंदर क्या भाव है कि जैसा मेरे साथ हुआ वैसा और किसी को नहीं हो, मेरे जैसे और भी लोग होंगे जिनको ये तकलीफ है। और फिर उन्होंने कहा कि कैसे परिवर्तन हुआ। तो मैं ये इसलिए यहाँ पर बता रहा हूँ कि अगर ऐसे सीनियर सिटीजन्स हैं जो खाली बैठे हैं, परमात्मा की सेवा में लग जाए तो जो निगेटिव तरफ एनर्जी जा रहे है उसको आप पॉजिटिव में कन्वर्ट कर सकते हैं।
जी, बहुत अच्छी बात बताई आपने, एग्जाम्पल भी बहुत ही खूब दिया कि सिक्सटी एट के एज में ये बात ट्रिगर हुई उनके लाइफ में। आ, कई बार हमको लोग ये कहते हैं आप तो कम उम्र के हैं, आप ये सब क्यों कर रहे हैं, तो कहीं आ, ऐसा भी है इसके साथ जुड़ा हुआ? हम्म,
हमारे ये पूरा सीरीज़ का लक्ष्य है Secret of Ultimate Living, माना जीवन जीने का अल्टीमेट पर्पस और सीक्रेट क्या है जिससे हमारा जीवन अल्टीमेट बन जाए, श्रेष्ठ बन जाए।
हम्म, हम्म, हम्म,
और इन सब सीरीज़ में हम यही बता रहे हैं कि कौन से सीक्रेट को हम अपने जीवन में धारण करें ताकि परिस्थिति के आने के बाद सोचने के बजाय पहले से हम उसके लिए रेडी रहें।
हम्म,
तो हम सब ये क्यों कह रहे हैं कि अभी आपके जीवन में परिस्थिति नहीं आई है तो आप पहले से तैयार रहें इसके बारे में कि ऐसा हो सकता है। तो ये प्रोग्राम सभी के लिए है, लेकिन हमारा सबसे ज़्यादा फोकस प्रिवेंशन के ऊपर है।
जी।
और प्रिवेंशन का सबसे अच्छा तरीका है कि अपने ज्ञान को बढ़ाना, योग्य व्यक्तियों से मार्गदर्शन लेना, जिसमें हम बता रहे हैं कि अगर आप समझो अभी मिडल एज में है या यंग एज में है, आपके जीवन में ये घटनाएं घट रही है तो आप अभी से अलर्ट हो जाइए, अपने अंदर unforgiveness के इमोशन को मत रखिए। तो ज्ञान के आधार पर स्वयं को समझाकर, परमात्मा से योग लगाकर आप अपने अंदर शक्ति भरे और अपने आप को परिवर्तन करें।
हम्म,
हो सकता है आगे आने वाली परिस्थितियों में आप बहुत सेफ रहे और यहाँ तक पहुँचे ही नहीं।
जी। जी, कई बार ये भी पाया गया है कि ठीक है, ये तो आप राजयोगा का बात कर रहे हैं, Brahmakumaris के ज्ञान की बात कर रहे हैं, पर जैसे दुनिया में भी बहुत सारा ज्ञान है अलग-अलग रूप में, क्योंकि अभी तक आपने जो चर्चा की वो चर्चा बहुत अच्छी है, आ, मतलब उससे हमको प्रेरणा ही मिलेगी, हमारे दोस्तों को भी प्रेरणा मिलेगी, लेकिन ऐसा हो सकता है, ऐसा है?
यस, ये स्टेज आने की चांसेस हैं। हमको हमेशा परमात्मा के महावाक्य याद आते हैं, तो मैं यहाँ पर भी परमात्मा के महावाक्य बताऊंगा कि वो कहते हैं कि चढ़ती कला तेरे बहाने सबका भला, ऐसा एक श्लोक है। तो चढ़ती कला माना आप हमेशा आगे बढ़ रहे, ये बहुत अच्छी अवस्था है। लेकिन चलते चलते अगर आप विधिपूर्वक अभ्यास नहीं कर रहे हैं, आप बराबर नहीं चल रहे हैं नियमों के अनुसार, या आप साधना नहीं करते हैं, तो दो और कलाएं हैं।
हम्म।
चढ़ती कला से हायर स्टेज है उड़ती कला, that is final stage. पर उड़ती कला नहीं तो कम से कम चढ़ती कला तो होना चाहिए।
अच्छा। हम्म।
पर उसके बाद वाली जो स्टेजेस है वो है ठहरती कला, जो आपने स्टेगनेंट कहा ना, ना मैं आगे बढ़ रहा हूँ ना पीछे, मैं जहाँ हूँ वहाँ भी ठहरा हुआ हूँ।
जी। हम्म।
या उसके बाद जो आती है वो उतरती कला, माना आप निगेटिव डायरेक्शन में जा रहे हैं।
हम्म।
These are possible stages जब आप इस मार्ग पर चलते हो। कई बार आपने होम्योपैथी के बारे में सुना होगा कि होम्योपैथी जब इलाज चालू हो जाता है तो आपके अंदर की बीमारी पूरी बाहर आती है, क्योंकि वो जड़ से निकाल के उसको बाहर फेंक रहे हैं।
हम्म।
Something like this also happens in meditation. ये ध्यान का अभ्यास करते वक्त या इस मार्ग पर चलते वक्त ऐसा हो सकता है कि आपके अंदर की पुरानी जो फाइल्स है वो खुलने लगती है।
हम्म।
आप कोई भी ज्ञान पढ़ो, दुनिया में बहुत ज्ञान है, बहुत सारी साधना पद्धति है, चलते चलते ऐसा होता है कि मेरे अंदर बहुत कुछ भरा पड़ा है, वो अचानक जब बाहर आता है ना, तब हमको थोड़ा गाइडेंस चाहिए।
बहुत ज्ञान है।
इसलिए कहते हैं कि गुरु चाहिए कोई तो जो इस मार्ग में अनुभवी है।
जी।
तो इस समय पे हमने देखा कि जब ये पुराने फाइल्स खुलने लगते हैं तो उस समय डरना नहीं चाहिए, क्योंकि वो इलाज चल रहा है।
हम्म। हम्म।
कुछ लोग डर जाते हैं और हमको ये कहते हैं कि पहले ये नहीं था, अभी क्यों आ रहा है ऐसा।
जी।
तो उस समय डरना नहीं चाहिए, इलाज हो रहा है, आपके अंदर के फाइल्स खुल रहे हैं और वो बाहर आ रही है बीमारी, उसको आने देना चाहिए।
ओके।
आप उधर स्टैग्नेंट हो सकते कि नहीं हमको नहीं चाहिए, हम आगे कुछ नहीं करेंगे, यहाँ तक ठीक है, और फिर वो धीरे धीरे फिर और ठहरती कला से नीचे चले जाते हैं।
हम्म।
ये भी हमने देखा। उस समय धीरज रखना चाहिए, योग्य अनुभवी लोगों का मार्गदर्शन लेना चाहिए, तो आप उसमें से निकलते हैं। ये इसलिए आती है कि हमको क्रिएटिविटी नहीं आती है, हमारे अंदर के कुछ ऐसी बातें रहती है, क्योंकि बहुत जन्मों की बातें रहती है, वो बाहर आके ना बुद्धि को रियलाइजेशन को कम कर देती है।
हम्म। हम्म।
और फिर हमको ना सब एक जैसा ही लगता है, कल भी वही था आज भी वही है, माना वो खुशी और नवीनता नहीं आती, रूटीन में आ जाते हैं फिर, जिसको आपने कहा ना स्टैग्नेंट अवस्था।
हाँ। हम्म। हम्म। जी। हम्म।
जैसे हम शहरों में देख रहे हैं लोग सब कुछ है, चल रहे, कार में जा रहे, एसी ऑफिस है, एसी कार है, पर है ना खुशी नहीं है।
हम्म, भीड़ में है लेकिन फिर भी भीड़ से अलग है।
हाँ, अलग है और अकेले हैं।
हम्म, अकेले हैं।
तो ये अवस्था आने के चांसेस रहते हैं। और मेरे ख्याल से ये भी एक प्रकार का ना ईगो है, सटल ईगो, कि समझ लिया हमने सब कुछ, मुझे सब समझ में आ गया है क्या है करके।
हम्म। हाँ।
This is not like that.
hmm.
Actually योगियों की अवस्था होनी चाहिए कि हर दिन हर क्षण नया हमको अनुभव होना चाहिए।
मतलब लर्निंग है हमारे लिए एक्चुअल में।
लर्निंग है।
हम्म।
जिस दिन आपने समझ लिया कि मेरे को सब समझ में आ गया, उस समय आपका ग्रोथ रुक गया समझना चाहिए। We are student till end, अंत तक हमको समझते रहना चाहिए।
hmm. या।
और ये बच्चों का एटीट्यूड जो है सीखने का, वो बहुत अच्छा एटीट्यूड है।
हम्म।
इससे हमारी क्रिएटिविटी और एनर्जी, एंथुजियाज्म बना रहता है। तो यस, डेफिनेटली ऐसी अवस्था आने के चांसेस है, लेकिन इससे बचने के लिए ये भी ध्यान में रखें कि मुझे हर क्षण सीखना है, हर व्यक्ति से सीखना है और हर दिन कुछ नया करना है।
हम्म।
तो जब ये एटीट्यूड रखते हैं तो ये अवस्था आने के चांसेस कम होते हैं।
कम हो जाते हैं। अ, बहुत ही अ, खूबसूरती से आपने ये बात को हमारे सामने रखा कि एक सीनियर सिटीज़न की अवस्था क्या हो सकती है। लाइफ में बहुत सारे लॉसेस हुए रहते हैं, ओल्ड एज होम में पहुंचने के बाद तो डेफिनेटली ये फाइल खुलने के चांसेस भी अधिक रहते हैं। बहुत गहराई से आपने बताया कि अगर मैं होल्ड करके रखती हूँ तो अ, शरीर के ऊपर किस तरह के परिणाम हो सकते हैं। हम इससे रिलेटेड कुछ आज मेडिटेशन ले सकते हैं।
ज़रूर हम सब अलर्ट होके बैठेंगे, अपने आप को बिल्कुल हल्का छोड़ेंगे, सिर से लेके पाँव के अंगूठे तक संपूर्ण शरीर को बिल्कुल हल्का छोड़ेंगे। दोनों हाथ, दोनों पैर, छाती, पेट, पीठ की मांसपेशियां, गर्दन और चेहरा बिल्कुल शांत और रिलैक्स। ध्यान दो आंखों के बीच में लेकर जाएं और देखें एक बहुत सुंदर दिव्य प्रकाश, दिव्य सितारा चमक रहा है। हम ये दिव्य प्रकाश हैं, इस शरीर से बिल्कुल अलग हैं। ये शरीर भारी है पर हम बिल्कुल हल्के हैं। ये शरीर विनाशी है पर हम अविनाशी हैं। परमात्मा जो मुझ आत्मा का पिता है, शांति का सागर है, सर्वशक्तिवान है, उससे सर्वशक्तियों का प्रकाश मेरे अंदर प्रवेश कर रहा है।
मैं आत्मा उस सर्वशक्तिवान की संतान, मास्टर सर्वशक्तिवान, मेरे अंदर परमात्मा की सर्वशक्तियाँ प्रवेश कर रही हैं। मैंने आज महसूस किया कि संपूर्ण जीवन में अनेक लोग जाने अनजाने में मुझे उनके द्वारा दुख मिलता है और इन सब लोगों से जाने अनजाने में जो भी कर्म हुए हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा अगर मैं पकड़ के रखती हूँ तो सबसे ज़्यादा नुकसान मुझे होने की संभावना है। इन सब लोगों को ज्ञान के आधार पर, समझ के आधार पर, परमात्मा के श्रीमत के अनुसार मैं सच्चे दिल से क्षमा करने के लिए तैयार हूँ। इन सब लोगों को मैं सच्चे दिल से क्षमा करती हूँ, क्षमा करती हूँ, क्षमा करती हूँ। मैंने आज महसूस किया कि ऐसे लोग हमारे ज़िंदगी में आते रहते हैं और वो हमें स्वयं शक्तिशाली बनाते हैं। जैसे इनसे गलती हुई है वैसे मुझसे भी जाने अनजाने में कई सारी गलतियां हुई हैं, तो मैं स्वयं को भी इसके लिए क्षमा करती हूँ, क्षमा करती हूँ। अन्य लोगों को भी मैं उनके गलती के लिए क्षमा करती हूँ और अन्य लोगों से भी मैं सच्चे दिल से क्षमा मांगती हूँ। मुझे क्षमा करो, क्षमा करो, क्षमा। अब मैं हल्का महसूस कर रही हूँ और मैंने और भी रियलाइज़ किया कि दिन भर मुझे ईश्वरीय ज्ञान चिंतन में, श्रेष्ठ कार्य में अपने को बिजी रखना है। और मैं लक्ष्य रखती हूँ कि संपूर्ण दिवस भर मेरी दिनचर्या मैं ऐसे बनाए रखूँगी कि मेरा चिंतन मनन श्रेष्ठ संकल्पों में रममाण रहे। इससे मेरे अंदर की नकारात्मक फाइल खुलने के चांसेस, संभावनाएं बहुत कम हैं। मैं स्वयं को इन श्रेष्ठ संकल्पों में बिजी रखूंगी, ईश्वरीय कार्य में स्वयं को बिजी रखूंगी। मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, हल्का लग रहा है। मैं संपूर्ण दिवस भर इन सभी बातों का अटेंशन रखूंगी। स्वयं को और दूसरों को क्षमा करने से मैं शांति का अनुभव कर रही हूँ।
मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। ओम शांति शांति शांति।
ओम शांति। बहुत बहुत आपका धन्यवाद। इतना सुंदर आपने मेडिटेशन करवाया हमको, बहुत अच्छा एक्सपीरियंस महसूस कर रही थी मैं खुद भी यहाँ बैठकर। सो थैंक यू अगेन. दोस्तों, आज हमने ये बात बहुत गहराई से जानी कि जब हम कोई बात को पकड़ कर रखते हैं तो कैसे क्लॉट हो सकते हैं, हार्ट फेल हो सकता है, कैंसर हो सकता है। डॉक्टर सचिन ने हमको एक बात बहुत बताई कि जो अगर हम माफ़ नहीं करते, ये सबसे ज़्यादा क्रिटिकल इमोशन है और जिसकी वजह से ये अधिकतर प्रॉब्लम्स हमारे लाइफ में क्रिएट होते हैं। शारीरिक बीमारियां उसी की वजह से अधिक से हो, अधिक प्रमाण में होती हैं। और दूसरा, अगर हम फ्री हैं और बहुत मुश्किल है हमारे लिए पॉजिटिव सोचना, तो हम कुछ अपने आप को क्रिएटिव वर्क में बिजी रखें तो अपने आप ही वो पॉजिटिविटी अंदर से बाहर आना शुरू हो जाएगी। आप इन सब बातों पर विचार कीजिए। हम फिर से मिलेंगे नए सीक्रेट के साथ। तब तक के लिए नमस्ते।